परमी से हुआ हाल बेहाल, बिजली के बढ़ते बिलने बदली जाल, ले आएं, made in India, एकसालता ओक्सी सोलर एसी, वर्ल्ट का पहला एसी जो ओक्सीजन बनाए और रखे आपको स्विस्त, अल्ट्रा वालेट और सिल्वर आयन टेक्नालोजी जो ले कोरोना के क्लास, और तो और जो चले बिना बिजली के, और बचाए बिजली का विल, एकसालता ओक्सी सोलर एसी, स्मार्ट लोगों का स्मार्ट एसी सोलर टैनल से, बैंट्री से, जन्क रेड़ से, यह ओप्शन है इसमें, स्मार्ट एसी बद एर टेरिफिकेशन, कूलिंग, बेस्ट कूलिंग, और जो इसका कंडेक्सर है, वो कॉपर का है, और मेंग एन इडिया, क्योंकि यह इडिया में बनते हैं अभी मैं आपको इसके अमपेर दखा देता हूँ, यह मेरे पास एक एसी अमपेर मीटर है, और अभी यह चल रहा है में 220 बोल्ट एसी से, यहाँ से एसी से चल रहा है, एसी स्प्लाई से, और जो इसके अमपेर है, जैसा कि अगर हम सेंपल एसी की बात करें, जो पराने अम्पेर लेते हैं लेकन जो एनवल्थे इसी है वो यह देखे इस तरह से तीन अम्पेर लेते हैं तो इसी तरह से यह सोलर इसी है अभी में से चल रहा है अभी यह तेन अम्पेर है लेकन जैसे जैसे इसके अंदर कमरे के अंदर कूलंग हो जाएगी तो इसके जो अम्पेर ह वो तकरीबर डेड़ अम्पेर के करीब आ जाएगा तो जहां पर ये कंपनी की आर एंडी है मैं वहां पर ये वीडियो बना रहा हूँ और ये देखें ये इसके अंदर का ये कंडेक्सर है ये कॉप्तर का है तो इसलिए ये मैं आपको दिखा रहा हूँ कि इसके अंदर जो कॉप्तर का बना हुआ है और जो इसके अंदर मोटर लगी हुई है वो बी अलडीसी मोटर है जिसके कारण ये अम्पेर काफी कम लेता है तो इसमें जो कंप्रेशन लगा हुआ है वो है हिटाची कमपनी का अभी मैं आपको दिखा देता हूँ ये देखें और ये पॉना टाम से लेकर दो टाम तक के एसी बनाते हैं स्पेशल सोलर के लिए यहाँ पर ये मैं वीडियो बना रहा हूँ यहें इनकी आर एंडी है तो ज्यादा जान करें के लिए आप इनके जो फोन नमर दिये गए हैं डिस्क्लेक्शन में उनसे बात कर सकते हूँ जो ही इसका प्राइज है क्योंकि अलग अलग प्राइज है इसका और इसको आप मुवायल वाइफाई से भी पनेक्ट कर सकते हूँ यह देखें लिखा हुआ है वाइफाई एनेबल क्योंकि इसके अंदर वाइफाई है और यह काफी कम बीजली पर चलता है और यह देखें बैटरी उपरेटर्ड बत्रोंकि डी सी बैटरी से भी चलता है जो इसकी कूलन कपेश्टी है वो है 5.3 किलो वाट जो दूसरे के मकाबले थोड़ी ज्यादा है यह इनकी एप है इनके द्वारा आप इसको उपरेट कर सकते हूँ अगर कोई आपको प्रॉब्लम आती है तो इसी आपके जरी आप यह प्रॉब्लम भी सॉल्व कर सकते हो यह देखें इनके जो अलागलग मॉडल है इस वार्वेण स्प्लेड पिछले साल लगाया है यह देख टंड का एस है जो कि इसकी कूलिंग निक बहुत ही पादरीन है और बहुत अच्छा गाम कर रहा है ऑग्सी जो कि एक पैनल अच्छी पर्फोर्मेंस देता है और हमने इस पैनल के नीचे ही आउट्डोर रखी है इसी की दूप और बढ़सात से बचा रहे है और यह इसी के साथ हमने कंट्रोलर लगा रखा है यह इसी का ही कंट्रोलर है फजिस्या करें अ बढ़सान से खे टरों पडेश सी व्याइंस अ आपकाशन करें से में शाख में साथाइब लगा, फीचन लगाइब निचे कि आउटुमापर झाल झाल झाल